बाडी को डिटॉक्स करने के लिए सरीर की गंद्धी को निकालने वाला है जैसा कि मैंने पहले बताया है जो भी सरीर की गंद्धी को निकालने के लिए आयर्वेदिक वनस्पतियां हैं, आउछदियां हैं, हर्वल गार्डन हैं, उसमें आपको खोजने की जरूरत है, सब आपके बगल में है, बहुत ही आसान तुलसी पत्ता, बहुत आसान पानका पत्ता, बहुत ही आसान शाल पढ़ने, बहुत आसान हल्दी, बहुत आसान अध तरीका रोगी का रोग और रोगी का अवस्ता बाल वस्ता में है योगन वस्ता में है वो ले पाएगा नहीं ले पाएगा उसको देने से रोगी को विश्वास में लेना होगा क्योंकि नीशन दे कुछ दवाईयां ऐसी है जो आसानी से सुलब तो होती है और उसको लेना थोड़ा कश्टकर होता है सब जानते हैं गोल मरीच गोल मरीच क्या है कटू मरीच आज सोलह सु रुपए दाम है कोई नहीं खरीता है लेकिन अद्रक जो है वो चार सो रुपए किलो है सो ग्राम कदाम चालीस रुपए है लेकिन कोई भी सबजी ऐसा ने जिसम अद्रक नहीं पड़ता है निशंदे वो दवा अद्रक अद्रक अपने आप में खांसी शर्दी के साथ सा सरी की गंदिगी को बाहर करता है और हमारा जब सरी बीच से भर जाता है अब बीच से मतलब मान लिजे किसी वो बेहिसाब खांसी हो रहा है तुक नहीं खाली अद्रक और गोल की डोनोम Image खाली अद्रक और एक तोगय का घी मिलाकर और पिला रेगा तो इतना भी पूराना कण वह बारत है चबाल रहा है सुद्धी कमष्ट सूदी घी कहां सबूलाएं सबनाएं नहीं तो अद्रक है गरम करके अद्रक और चार दाना गोल्मरीज एक नहीं दो नहीं तीन नहीं चार गोल्मरीज पीस के गरम करके उसको मिला के चटाना पर उसको ख्याल रहे मदू नहीं मिलाना मदू के अलावा उसको चाय में खाड़ा बनाके एक गिलाज पानी लिया एक चमच अद्रग एक चमच मतलब है मुश्कि पानी में डालेंगे पकाएंगे और जब गिलास आधा पानी बच जाएगा उसको च्छान के पीड़ेंगे वह हो गया कड़ा आपको तीन महिना कम जगम लेना तो यह हुआ सरी को डिटॉक्स करने का